हलो इस्टुट मिरा नामे सची मोधी और एक बाग फिर से आप सभी का स्वागत है गाइड ली यूटूब चैनल पे माईडी एस्टुमेंट आज का जो हमारा टापिक है यह अंसर्टीन नंबर और पॉसर इन लाइन की कितने लोग बैट करना है तो हम किस तरीके से पता करेंगे इस पैटन के सिटिंग रिजमंट को कहते करेंगे चलिए वह मैं आपको आज की सेशन ग's गैशन में दर आप हर faculty का live batch देख सकते हैं चाहे इन्वे कोई सी faculty यहाँ पर हो इसके बाद अगर मैं आपको बताना चाहता हूं कि गाइड़ी का express course हुआ है वो अपने आप एक sufficient course है इस course में live classes भी मिल रही है मौक टेस्स भी मिल रहे है recorded videos भी आपको मिल रहे है प्रैक्टेस क्यों भी मिल रही है यानि सब कुछ आपको मिल रहा है मत और मत एक हजार चारसो निन्यार में रपाय में सो यह आपके लिए सबसे अच्छा मौका है इस बार SPI PO और जो भी आपका जो exam है जिसे आप निकालना चाहते हैं उसे qualify करने के लिए चलिए आगे बढ़ते हैं और मैं आपको बता दू सभी के सभी जो courses हैं आपके 22 तारीक से start हो रहे हैं तो 22 महीं से आपको 22 महीं से पहले इन्रोल कर लीजिए चुकि 22 तारीक के बाद अगर आपने class छोड़ी तो वो आपको record की form में मिलेगी and here is the question देखिए हमसे क्या कह रहा है कि certain number of people are sitting in a row facing norm यानि हमें नहीं पता कितने लोग बैठे हुए हैं लेकिन कि facing पता है कि not face कर रहे हैं और इनके name यहां से अपना question मैं आप सभी से यह request करता हूं कि आप 2 minute के लिए आप इस video को एक बार pause कर सकते हैं और pause करके एक बार self try करिए कि क्या आप इस question को खुद solve कर पाते हैं और अगर आपने solve कर लिया तो फिर आप सीधे answer देख सकते हैं कि इस question का correct answer क्या है और मैं आपसे एक बात कहना चाहता हू अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है guys go for it क्योंकि आपको ऐसे videos आप daily मिलेंके जहां रखिएगा daily मैं आपको ऐसे videos देना start कर रहा हूं तो चलिए अब मैं आपको एक question का approach बता रहा हूं कि इस question की क्या approach होनी चाहिए यानि कैसे और किस तरीके से आपको एक question solve करना है certain number of people are sitting in a row facing not g2 sits third from the right end of the row सबसे पहला clue यही है क्या है यह मानलो एक row है this is the row अब g2 जो है वो third number पे right end से यानि कि पहला बंदा दूसरा बंदा और तीसरा बंदा that is g2 हाना आगे क्या कर रहा है three person are sitting between g2 and b5 तो one two three और यहां पे आ जाएगा b5 इसके बात है b2 sits exactly in the middle of the g3 and g1 देखो b2 जो है वह exactly middle में है किसके बीच में g3 और g1 और g3 और g1 इसका मतलर है है इसके और उसकी बीच पे सिटिंग करेंगे आप हम नहीं पता बीचने और g1 की सिटिंग कहा पर है छोड़ दो लेकिन यहां में पे increase to दो बंदे हो सकते हैं तीन बंदे हो सकते हैं यह थोड़ना पता है इसको बस इतना करो छोड़ दो आगे देखो B3 sits to the 6th right of G3 अब ये कह रहा है G3 के right में 6 number पे B3 है अब G3 यहाँ पे है G3 के right में 6 number B3 लेकिन इसके बीच में जब तर मुझे लोग पता नहीं होंगे मैं प्लेस नहीं कर सकता तो B3 sits to the 6th right of G3 and B3 is an immediate neighbor of B5 अब B3 किसका पड़ोसी है B5 का पड़ोसी है अब B3 अगर B5 का पड़ोसी है इसका मतलब B3 यहाँ पे होना चाहिए अब G3 के right में 6 number पे है ना जो ये 6 है तो 6543 इसका मतलब एक एक बंदा रख दो तो G3 के right में 1, 2, 3, 4, 5, 6 आ गया ना यानि इस information से आपकी ये line clear होगे B1 sits third to the left of G3, G3 के left में, अब देखो, ये बोला है G3 के left में, लेकिन immediate left है, immediate left नहीं है, ये हमें नहीं पता, तो G3 के left में आना चाहिए है, इधर कहीं पे भी B1 आएगा, लेकिन किदर आएगा, immediate आएगा, नहीं आएगा, पता नहीं, तो हमें देखना पड़े हैं कि इसकी बी आएगा, चलो, महाँ पे discussion ही कता है, मुगया तर अपना, G4 is an immediate neighbor of G2 and B4, देखो, G4 जो है, वो immediate neighbor है, इसका G2 का और B4 का, अब देखो, G2 अपने पास ये रहा, अगर ही अपने पास G2 है, तो यहाँ पे कह सकते हैं, G4 और B4, यहाँ पे G2 है, तो यहाँ पे लिख सकते हैं अगर आपने यहाँ पे कहेंगे, भालो B4, यहाँ पे कह सकते हैं, G2, मतलब G4 and B4, तो कुछ कह नहीं सकते हैं, कि किदर आएगा, यह इधर right भी आ सकता है, यह इधर left भी आ सकता है, क्योंकि यह दोनों places भी खा ली है, और यह दोनों places भी खा ली है, तो इसको अपने to the right of G4, देखो, B1 के left में जितने भी लोग है, उतने ही G4 के right में, तो B1 के left में जितने लोग है, G4 के right में उतने लोग है, तो B1 तो यह रहा, हमें यह पता ही है, कि यहाँ पे कितने लोग है, कितने लोग नहीं है, जब तक हमें यह नहीं पता लगेगा, हमें G4 से इस condition को तो छोड़ देते हैं आगे देखो less than 17 people sitting in this row अब आप देखो 17 है ना तो count गल दो देखो यहां पर 123456789 10 11 12 13 14 15 15 तो यहां पर हो गए इसका मतलब less than कैसे 17 बोला है अब एक बाह बताओ जीटू अगर यहां पर है अगर मैंने जीटू के बाद यहां पर जीफोर और यहां पर बीफॉर देखा ठेक है समझना इस बात को अगर मैंने यहां पर लिख़ दिया जीफोर तो condition गलत हो जाएगी ना क्योंकि जीफोर के राइट में फिर किते लोग जाएगे 1, 2, 3, तो B1 के राइट के 3 बंदे हो जाएंगे और अगर यह हो जाएंगे तो 17 से ज़्यादा हो जाएगा क्योंकि अपने पास कितने लोग थे 3, 3, 6, 3, 9, 3, 12, 3, 15 15 अपन्दरा हो जाएगा इसका मतलब है G4 यहाँ पे रखना पड़ेगा और B4 को मुझे यहाँ पे रखना पड़ेगा तो G4 के राइट में कितने लोग होए? 1, तो B1 के लेफ्ट में कितने बंदे होने चीए? 1 बंदा, अब जैसी होँए तो 15 के बाद 1 बंदा है डोते ही टोटल कितने हो जाएंगे? 16 लोग हो जाएंगे, कितने लोग हो जाएंगे? 16 लोग हो जाएंगे, यहाँ तक आपको समझ में आ गया? जैसे ही आपने 16 होते हैं, तो B4, G4, G2 B4, G4, G2 B1 के लेफ्ट में जितने हैं, G4 के राइट में उतने हैं G4 के right भी एक है, तो B1 के left भी एक है, जानि आपका question यहां पर होगा complete, और less than 17 है, तो less than 17 का मतलर total कितने हुए 16, and here is the answer of this question, I hope so, आप सभी बच्चों ने इस question को correct solve किया होगा, और आपका भी same ही answer आ रहा होगा, ठीक है, so mighty student अगर आपका answer same है, और अगर आपके वीडियो पसं subscribe करें, और अगर आपको लगता है कि यह वीडियो आपके friend के भी काम में आ सकता है, तो आप यह वीडियो अपने friend के साथ भी share करें, और guidely channel को daily follow करें, ताकि आपको इस time पर मैं रोजाना नए नए वीडियो provide कर सकूँ, thank you so much for watching this video.